नमस्कार सात्यों मैं हूँ एडवगट सुक्षोत्री सात्यों आज अपने बात करेंगे गलफ में दुबई से रिलेटेड आप भायोंने कमेंट केते हैं मैं सोटली तरीके से आंसपर देने कोशिस करूँगा इससे पहले रिक्वेस्ट यह वीडियो अच्छा लगे तो ना बनाया होता है उसको passport number नाम के टिकरी डाल देते हैं समझरे तो फर लेटर को चेक करने का कोई नहीं है उसमें हो सकता है कि आपको फर लेटर दे दिया उसका वहां पर जो भी नहीं हो तो उसमें दो रिजनल यह तो फेक यह ओरीजिनल तो वह आपको अपने निर्ने क्य दार पर सोचना है कि यह औरीजिनल है वाकि ओफर लेटर का दुबए में इतना कोई इस्यू नहीं है वह अगर वीजा है तो चेक हो सकता है ओफर लेटर का क्या चेक करना उमेशरमा बोलते हैं सर मेरा दोस्त दुबए में दो साल के लिए गया था उसने इंडिया में दिये उसके बाद 25 सो दरम कितना हो गया यार लगबग 40,000 रुपय आपने और दे दी यह तो बहुत ज़्यादा पैसे दे दी यह तनका कम कर दी तो बिल्कुल गलत है अब उसके बाद आपको क्या करना क्या नहीं आपकी क्या कुड़को डेल होई थी क्या आपका कुंप्र बिजा के लिए दुबए में हो तो वहाँ से युजिट विजा आप मिल सकता हूँ और विजा एसी कोई बात नहीं है लेकिन उसके लिए कंडिशन होगी वह ऐगर फ़ॉलो करते हैं तो आपको बिल्कुल बिजा मिल सकता एक कंट्री से दूसरी कंट्री आगे लोग जह से स ये दुबई का विजा दुबई की सैड बे लेबर साइड बे चेक कर सकते हैं दुबईए लेबर.com या और भी सअधी होती है उस पर विजा जाके विजा चेक कर सकते हैं आरब से विजा चेक हो जाएगा अप परसनली मुझे वोट्सथोप करें मैं आपको बता दूंगा सलीम शेक बोलते हैं सर दुबई विजिट वीज़ा थ्री मन्त का कितना खर्चा लगता है भाई देखें दुबई का थ्री मन्त का वीज़ा का 22,000 से लेकि 25,000 तक ले लेते हैं मिनिमम 22,000 है उपर से 25,000 है इस से 20 में ज्यादा खर्चा इसमें नहीं लगता मुबारिक खान बोलते हैं सर अभी मैं साओधी में हूँ मुझे दुबई जाना है लॉडर ओपरेटर डॉजर ओपरेटर में क्योंकि शेल ली क्या है दुबई में प्लीज बताए देखिए बाई यह जो कर्ठक्सन से रिलेटेड है ना दुबई में कतर में साओधी गलब में सेम सेम है कोई भी फरक नहीं है कोई भी फरक नहीं है जितना आप दुबई साओधी में कमा रहे हो वही तनका आपको दुबई में मिलेगी बलकि दुबई में directly यह loader यह डोजर operator डिरेकली नहीं मिलेगा क्योंकि उसके महां जाके license बनवाने के बाद यह जो मिलता है सुधी में आसा नीचे मिल जाता है तकि दुबई में ऐसा नहीं है तो थोड़ा से ध्यान रखें सोस समझ गया आये भरना ये दिक्कत हो जाए कि सौधिवाला जो भी चुट गया दुबई का काम भी नहीं हुआ तो आप सोस ले थोड़ा सा सतिश कुमार बोलते हैं सर मेरा भाई दुबई में है उसने अभी बेजा था लगे हुए पांस दिन हुए है बी यू जांसी टूरिस्ट विजा पर क्या होता है मैं उसे वापस बलाना चाहता हूँ सर वो वापस आ सकता है कि दिक्कत तो नहीं होगी एजेंट तीन जार दरम मांग रहा है बोल राइच है मैंने बात जाना बेजा देख लिए विजिट विजा में आपने वेजा है वन मंत वाले में थ्री मंत वाले में तब तो अगर आपका अजेंट आपसे तीन जार दरम मांग रहा हूँ गलत मांग रहा है पांस दिन में उसने वीजा भी वहां पर अपलाई नहीं किया तो उसका कोई खर्चा नहीं हुआ या पहले से अपलाई कर रखा वो कंडिशन भी डिपेंड करता है बाकि वीजा का पैसा तो लगता है अगर उसने अपलाई किया है तो उनसे डॉकुमेंट मांगी वह अगर बोलेगा यह आपकी देखो वीजा की पीस मैंने वहां पर इमिग्रेशन में जमा रखी है तो वह सही है वरना वह गलत है तो आप अपने हिसाब से दोड़ा देख लीजिए अलता आप कुमार बोलते हैं असोग भाई मैं भी टेलर टेलर भी हूं और मुझे ड्राइब रिंग भी आती है मैं दुबई जाना चाहता हूं मैं किस जोब में जाओं इसमें प्र हो तो ड्राइबर के लिए इंडिया से ड्राइवरी का जोब नहीं मिलें आप यॉप में आपको जाना होगा वहां अप इंट्रिव दे के प्राई दे कर दे के लाइसस बनवा सकते हो फिर आप ड्राइवरी कर सकते हो दोनों सब्सक्राइब जरूरे ताकि आने वाली